Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं प्रादर्श प्रश्न पत्र सेट सी। इसके पहले कल हमने दो पेपर कल कर लिए थे और आज हम करेंगे सेट सी और सेट डी कक्षा बारहवीं भौतिक भौतिक विज्ञान का। तो जो इस वर्ष 2023 की स्कीम है उसको लेकर के हम इस पेपर को आगे करेंगे। आप सभी का स्वागत है Lokesh sir unlimited study zone पर। चलिए तो करते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न सबसे पहले। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि वायु में स्थित एकांक धनावेश पर लगने वाला से निकलने वाला कुल विद्युत फ्लक्स कितना होता है। तो बहुत ही सिंपल है, फ्लक्स इक्वल टू होता है कितना, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, और क्यू की वैल्यू एकांक है यानी कि वन, तो आंसर होगा इसका कितना, one by epsilon naught, option number two. Done. आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन ये है कि एक तार के विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता निर्भर करता है। भाई तार का जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है, प्रतिरोधकता उसके पदार्थ पर निर्भर करती है, बाकी किसी चीज़ पर निर्भर नहीं करती। तो करेक्ट आंसर इसका है पदार्थ। परिपथ में विद्युत धारा का मापन किया जाता है अमीटर के द्वारा। अमीटर का परिपथ में मापन करने के लिए, विद्युत धारा का मापन करने के लिए अमीटर को लगाते हैं। अब याद रखिएगा कि जो मेन सप्लाई होती है उसके साथ अमीटर को हमेशा श्रेणी में लगाया जाता है, परंतु अमीटर बनाते समय, ओके, जो अमीटर होता है, अमीटर को बनाते समय जो गैल्वेनोमीटर होता है, गैल्वेनोमीटर के साथ शंट, शंट यानी कि बहुत ही कम रेजिस्टेंस को समांतर में जोड़ा जाता है। तो जी और एस की जोड़ी जो होती है वो क्या होती है, समांतर हुआ करती है। मगर बैटरी के साथ जो अमीटर होता है, बैटरी है, बैटरी के साथ अमीटर हम होता है हमेशा किस में लगता है, सीरीज में लगता है। ओके, ये हमेशा श्रेणी में लगता है। तो दोनों दोनों अलग अलग बात है कि एमीटर को तो श्रेणी में लगाना है, मगर गैल्वेनोमीटर को एमीटर बनाने के लिए शंट के साथ किस में लगाना है, पैरेलल में लगाना है, यानी कि समांतर में लगाना है। ओके, तो याद रखिएगा ऐसा, शंट से समांतर, शंट से समांतर, ठीक है ना। हाँ, हालांकि यहाँ पे सर्किट के साथ श्रेणी लगता है, परंतु आप एक चीज़ याद रखिए, एस फॉर समांतर, शंट से समांतर, तो थोड़ा सा याद रहेगा आपको। चलिए अगला देखिए, प्रतिघात का मात्रक क्या है भाई, ओम है। प्रतिघात का मात्रक सभी ओम हुआ करते हैं, प्रतिघात हो, प्रतिबाधा हो या प्रतिरोध हो। <clears throat> दूर संचार में उपयुक्त होने वाली तरंगे, देखिए जो ऑप्शन दिए हैं उसमें से कौन-कौन सी तरंगे दूर संचार में, भाई अवरक्त नहीं होती है, परावैगनी नहीं होती है, कॉस्मिक नहीं होती है, केवल सूक्ष्म तरंगे यानी कि माइक्रोवेव जो होती हैं उनका उपयोग किसमें होता है, दूर संचार में किया जाता है। प्रकाश तरंगें होती हैं, देखिए प्रकाश की तरंगें जो होती हैं अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। प्रकाश की जो तरंग होती है अनुप्रस्थ, क्योंकि ये विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दोलनों से मिलकर के बनी होती हैं। तो जो प्रकाश की तरंगें हुआ करती हैं वो कैसी होती हैं, अनुप्रस्थ तरंगें हुआ करती। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, अनुप्रस्थ तरंगें। कैथोड किरणों पर आवेश होता है, भाई कैथोड किरणों पर ऋणावेश होता है, क्योंकि कैथोड किरणें किससे बनकर बनी होती है, इलेक्ट्रॉन के पुंज को ही कैथोड किरण कहते हैं, तो कैथोड किरणों में ऋणावेश हुआ करता है। चलिए आइए बात करते हैं किसकी, फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि <clears throat> हमें भरना है खाली स्थान, खाली स्थान भरेंगे।
रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पहला रिक्त स्थान देखिए, अर्धचालकों का प्रतिरोध ताप गुणांक। अर्धचालकों भाई प्रतिरोध ताप गुणांक मैंने आपको बताया था कि R T equal to R zero one plus alpha delta theta. यहाँ पे जो अल्फा होता है इसको प्रतिरोध ताप गुणांक कहते हैं, और अर्धचालकों के लिए प्रतिरोध ताप गुणांक क्या होता है, ऋणात्मक होता है, निगेटिव होता है, यानी कि ऋणात्मक हुआ करता है। यही कारण है कि अर्धचालकों का ताप बढ़ाने पर इनका जो प्रतिरोध होता है बढ़ने के बजाय घटने लगता है, इनका जो प्रतिरोध होता है वो घटने लगता है। कारण क्या होता है, क्योंकि इनका प्रतिरोध ताप गुणांक क्या होता है, ऋणात्मक होता है। एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है। भाई आदर्श जो अमीटर होता है वो पूरी धारा प्रवाहित करने देना चाहता है, इसलिए उसका आदर्श प्रतिरोध कितना होता है, जीरो होता है, है ना। आदर्श अमीटर का प्रतिरोध जीरो होता है। प्रेरण प्रतिघात एक्सएल का एसआई मात्रक क्या है भाई, प्रेरण प्रतिघात का ओम ही होगा एक्सआई मात्रक, है ना, ओम, क्योंकि वो तो सब कुछ प्रतिघात हो प्रतिबाधा हो सबके लिए ओम ही होगा। चलिए अगला, मानव नेत्र किस प्रकार के तरंग दैर्ध्य के लिए अधिक सुग्राही? भाई देखिए मानव नेत्र जो है, है ना, वो कम तरंग दैर्ध्य, कम तरंग दैर्ध्य जैसे नीला प्रकाश हो गया, इसके लिए अधिक सुग्राही हुआ करता है, ठीक है ना, सुग्राही हुआ करते हैं, ठीक है ना। मानव नेत्र जो होते हैं कम तरंग दैर्ध्य की प्रकाश के लिए अधिक सुग्राही हुआ करते हैं। चलिए अगला, बिंदु स्रोत के कारण उत्पन्न तरंगाग्र। भाई बिंदु स्रोत ये देखिए, जैसे सूर्य हो गया, बल्ब हो गया, इनके कारण जो तरंगाग्र उत्पन्न होता है वो कैसा होता है, गोलीय तरंगाग्र। कैसा होता है, गोलीय तरंगाग्र, ठीक है ना। चलिए गोलीय तरंगाग्र होता है। और आगे देखिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या सर्वप्रथम बोला है, है ना। तो सर्वप्रथम व्याख्या जो की थी प्रकाश विद्युत प्रभाव की, किसने की थी, हेनरी हर्ट्ज ने। अठारह सौ सतासी की बात नहीं है, यहाँ पे सन तो कोई नहीं लिखेगा, आपको याद रखना है हर्ट्ज। जो सबसे पहली व्याख्या की थी वो हर्ट्ज ने की थी, उसके बाद लेनार्ड ने एक्सपेरिमेंट किया था, उसके बाद में आइंस्टाइन ने प्रकाश विद्युत प्रभाव का सही उसको, उसका समीकरण लिखा और उस पर उसको नोबेल प्राइज भी मिला उनको, ठीक है। तो ये हर्ट्ज याद रखिएगा सबसे पहली व्याख्या। चलिए, ऐसे नाभिक जिनमें केवल न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है, है ना, न्यूट्रॉनों की संख्या समान, तो मैंने बताया था आपको आइसोटोन यानी कि सम न्यूट्रॉनिक, सम न्यूट्रॉनिक होते हैं जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है, समान होती है। और न्यूट्रॉनों की संख्या निकालने का तरीका क्या होता है, न्यूट्रॉनों की संख्या होता है A minus Z, mass number minus electron number, है ना। तो mass number minus electron number निकालने से आपके पास में कितना आ जाता है, सम न्यूट्रॉन आ जाते हैं। अगर न्यूट्रॉन दो, दो तत्वों में न्यूट्रॉन बराबर हों तो उनको हम क्या बोलते हैं, सम न्यूट्रॉनिक। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे में क्या बनाना है हम लोग को, सही जोड़ी बनाना है, ठीक है। तो आपके सामने लेफ्ट में कुछ चीज़ें दी गई हैं और देखना है कि राइट में वो किन से मैच करेंगे। तो सबसे पहले शंट दिया गया भाई, तो शंट किससे मैच होगा? देखिए शंट जो होता है, शंट का उपयोग कहाँ किया जाता है? अमीटर में किया जाता है। तो शंट का उपयोग अमीटर में करा दीजिए, शंट लगा दीजिए अमीटर से। प्रेरित धारा कहाँ उत्पन्न होती है? देखिए प्रेरित धारा इन सब में देखिए प्रेरित धारा कीटाणुनाशक ये फाइव अपॉन एच है ना। तो प्रेरित धारा का उपयोग भाई मेरे ख्याल से प्रेरित धारा से एम्पियर ही जाएगा कि प्रेरित धारा को एम्पियर में नापा जाता है, और तो कुछ है नहीं इसके लायक। पराबैंगनी किरणें कीटाणुनाशक होती हैं। पराबैंगनी किरणों का उपयोग कीटाणु मतलब जर्म्स को मारने के लिए किया जाता है। आजकल के जो आरओ वगैरह आते हैं उनमें सब में पराबैंगनी के लेंसेस लगे रहते हैं जिससे कि वो पराबैंगनी के लेजर से मर जाते हैं। बैगनी प्रकाश, बैगनी रंग की प्रकाश, बैगनी रंग की प्रकाश क्या हुआ करती है? प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलन होता है। जी हाँ, बैगनी रंग के प्रकाश का सबसे ज़्यादा विचलन हुआ करता है। याद रखिएगा बैगनी रंग का प्रकाश जो होता है सबसे ज़्यादा विचलन होता है, क्योंकि बैगनी रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है और तरंग दैर्ध्य सबसे कम होने पर अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होगा और जिसका अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होगा उसका विचलन सबसे ज़्यादा होगा। चलिए तो <clears throat> ये हो गया, ठीक है। बैंगनी रंग का प्रकाश प्रिज्म द्वारा सर्व। देहली आवृत्ति, देहली आवृत्ति का फॉर्मूला ये देखिए, ये दिखा है देहली आवृत्ति का फॉर्मूला। क्यों होता है देहली आवृत्ति का फॉर्मूला? देखिए phi equal to H into nu हुआ करता है। फाई मतलब कार्यफलन, एच न्यू, तो न्यू इक्वल टू कितना हो गया, फाई अपॉन एच। तो ये देहली आवृत्ति का फॉर्मूला। बीटा किरणों का द्रव्यमान, देखिए बीटा किरणें किससे मिलकर बनी होती है? इलेक्ट्रॉन से मिलकर बनी होती हैं, और इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होगा वही बीटा किरणों का द्रव्यमान होगा, nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन। शुद्ध अर्धचालक क्या होता है? जर्मेनियम और सिलिकॉन को शुद्ध अर्धचालक यानी कि निज अर्धचालक भी बोला करते हैं। चलिए ये हो गया है। अब इसके बाद आते हैं सत्य और सही, नहीं नहीं सत्य सत्य नहीं है, ये तो एक शब्दों में उत्तर देना हम लोग को, एक शब्दों में उत्तर देना है। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम क्या बताता है? तो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम लिखा हुआ है धारा की दिशा, बिल्कुल नहीं। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम प्रेरित धारा की दिशा बताता है। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम जो होता है वो बताता है हम लोग को बल की दिशा, तो इसको सही कर लीजिए। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम क्या बताता है? बल की दिशा बताता है। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम प्रेरित धारा की दिशा बताता है। विद्युत का जड़त्व किसे कहते हैं? विद्युत का जड़त्व कहते हैं स्वप्रेरकत्व को, एल को। ओके, तो विद्युत का जड़त्व किसे कहते हैं? स्वप्रेरकत्व को, एल को विद्युत का जड़त्व कहते हैं या स्वप्रेरण को। चलिए दूर संचार में कौन सी तरंगें प्रयुक्त होती है? अभी भी मैंने बताया कि दूर संचार में कौन सी तरंगें अभी आती हैं, अभी मैंने आपको बताया था कि इसमें सूक्ष्म तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है ना। सूक्ष्म तरंगें, कौन सी तरंगें इस्तेमाल होती हैं दूर संचार में? दूर संचार में सूक्ष्म तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अगला देखिए, सूक्ष्मदर्शी का नाम जो रीडिंग लेंस, रीडिंग लेंस के लिए भाई जो जिसे पढ़ते हैं वो क्या होता है? सरल सूक्ष्मदर्शी होता है। परमाणु की संरचना का अध्ययन सबसे पहले जे जे थॉम्सन ने परमाणु की संरचना के बारे में पढ़ा था और इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी भी की थी। अगर यहीं पर क्वेश्चन होता <clears throat> परमाणु की संरचना हो गई है। अगर यहीं पर क्वेश्चन होता कि इसका नाभिक की संरचना, तो आंसर क्या होता? रदरफोर्ड। देखिए प्रकाश उत्सर्जन डायोड में का उपयोग किसमें होता है? तो प्रकाश उत्सर्जन डायोड का उपयोग किसमें हुआ करता है, है ना? लाइट एलईडी है ये, एलईडी, एल प्रकाश फॉर लाइट उत्सर्जन मतलब एमिटिंग डायोड। तो एलईडी का उपयोग किसमें हुआ करता है? तो लाइट को भेजने में, लाइट को बाहर निकालने में, यानी कि प्रकाश उत्सर्जित करने में विद्युत दी जाती है और बदले में क्या बना देता है? विद्युत ऊर्जा को प्रकाशिक ऊर्जा में बदल देता है। पी प्रकार के अर्धचालक कैसे बनते हैं? तो पी प्रकार के अर्धचालक कैसे बनते हैं? अगर आप शुद्ध अर्धचालक में सिलिकॉन या जर्मेनियम में क्या मिला देते हैं? त्रिसंयोजी अशुद्धि, ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी मिला देते हैं। त्रिसंयोजी अशुद्धि कौन कौन? जैसे बोरान होता है, है ना, इंडियम होता है, इनको मिला देने पर आपके पास क्या बनता है? त्रिसंयोजी, सॉरी त्रिसंयोजी ही कह लो या पी प्रकार का अर्धचालक कहलाता है। चलिए पी प्रकार के अर्धचालक में क्यों कौन होते हैं? आवेशवाहक होल हुआ करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? समविभव पृष्ठ ऐसा, यस बेटा पूछ रहे हो कुछ?
विद्युत का जड़त्व सर।
विद्युत का जड़त्व बेटा, विद्युत का जड़त्व, विद्युत का जड़त्व आपको बोला गया है यहाँ पे इसको स्वप्रेरकत्व को। विद्युत का जड़त्व जो होता है स्वप्रेरकत्व होता है, क्योंकि किसी कुंडली का वह गुण जो विद्युत धारा में परिवर्तन का विरोध करता है, जैसे गति में परिवर्तन का विरोध कौन करता है? जड़त्व, है ना। तो ऐसे ही विद्युत धारा में परिवर्तन का विरोध कौन करता है? एल। तो ये जो गुण होता है इसको हम विद्युत का जड़त्व कहते हैं। समझ में आ गया?
Yes sir.
<clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? तो समविभव पृष्ठ ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव की मान समान हुआ करता है, ऐसे पृष्ठ को समविभव पृष्ठ कहा करते हैं। इसके हर बिंदु पर विभव समान होता है और इसके एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक आवेश को ले जाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ता है, क्योंकि फॉर्मूला होता है कार्य का Q W equal to Q into delta V. अब डेल्टा we मतलब विभव में परिवर्तन कितना हो जाएगा? जीरो, तो क्यू इंटू जीरो आंसर कितना आ जाएगा? जीरो। ये होता है समविभव पृष्ठ। समविभव पृष्ठ की चार विशेषताएं आपको बताना है, तो वही जो मैंने बताई हैं कि इसमें हर बिंदु पर विभव समान होता है, कोई कार्य नहीं करना पड़ता है, और विद्युत बल रेखाएं इसके क्या होती हैं? लंबवत होती हैं। इसके अंदर विद्युत बल रेखाएं क्या होती हैं? लंबवत होती हैं। तो ऐसी चार विशेषताएं लिख दीजिए, इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, विभव मापी एक आदर्श वोल्ट मीटर है। तो मैंने बताया था जो विभव मापी होता है वो शून्य विक्षेप विधि पर कार्य करता है। इस वर्ड को याद रखिए, शून्य विक्षेप विधि विधि। अतः संतुलन की अवस्था में यह किसी प्रकार की धारा अपने अंदर से प्रवाहित होने नहीं देता है, इसलिए अंदर से धारा प्रवाहित न होने के कारण यह बेस्ट वोल्ट मीटर है, यह आदर्श वोल्ट मीटर है, इसको लिखना है। चालकता, अति चालकता क्या है? अति चालकता क्या है? तो आपको पता है कि R proportional to temperature, temperature बढ़ाने पर रेजिस्टेंस क्या होता है? बढ़ता है, और टेम्परेचर घटाने पर रेजिस्टेंस क्या होता है? घटता है। अगर टेम्परेचर को बहुत ही कम कर दिया जाए तो किसी कंडक्टर के प्रतिरोध का मान बहुत ही कम हो जाएगा और प्रतिरोध का मान कम होने से धारा का मान एक बहुत बड़ी वैल्यू तक बढ़ जाता है। इस घटना को अतिचालकता कहते हैं, ठीक है ना। अतिचालकता का उपयोग मुझे जल्दी से बताइए एक देख करके कि अतिचालकता का उपयोग क्या है। Exactly exactly. तो देखिए अतिचालकता के उपयोग की बात करी हमने, तो अतिचालकता का उपयोग क्या होता है? अत्यंत प्रबल विद्युत चुंबक, क्योंकि अतिचालकता के केस में धारा बहुत ज़्यादा होती है और आपको पता है कि B प्रोपोर्शनल टू आई हुआ करता है, है ना। B प्रोपोर्शनल टू आई मतलब कि चुंबकीय क्षेत्र धारा के प्रोपोर्शनल होता है, तो जितनी ज़्यादा धारा बहेगी चुंबकीय क्षेत्र उतना तेज होगा। तो इसका उपयोग लिख लीजिए अत्यंत प्रबल विद्युत चुंबक बनाने के लिए। एक उपयोग तो कम से कम आपको याद होना चाहिए, अत्यंत प्रबल विद्युत चुंबक। चलिए अगला देखिए, चल कुंडल धारा मापी की सुग्राहिता किस प्रकार से बढ़ाई जा सकती है। तो चल कुंडल धारा मापी की सुग्राहिता, तो आपको मैंने बताया था कि I is proportional to theta, नहीं उल्टा हो गया, थीटा प्रोपोर्शनल टू आई है ना, theta proportional to I, theta proportional to I, ठीक है। और इसको फिर हम करने के बाद में थीटा प्रोपोर्शनल टू आई के बाद में देखिए कांस्टेंट एक निकालते रहे जिसको हम थीटा अपॉन आई बोलते थे, और theta upon I is equals to कुछ आया करता रहा। क्या हुआ करता था? Theta upon I equal to N B A upon C, ठीक है ना। तो theta upon I is equal to N B A upon C. Theta upon I को मतलब कि थीटा को क्या बोलते रहे हैं? थीटा को अपन बोलते रहे हैं विक्षेपण, सॉरी विक्षेपण नहीं, उसको क्या बोलते हैं? थीटा को डिफ्लेक्शन को हिंदी में क्या बोलते हैं? डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन को हिंदी में क्या बोलते हैं? <clears throat> डिफ्लेक्ट होना, है ना, विक्षेप, विक्षेप बिल्कुल सही, हाँ। तो प्रति एकांक धारा पर जो विक्षेप मिलता रहा है सुई का, प्रति एकांक धारा पर जो विक्षेप मिलता रहा है उसको हम क्या बोलते थे? उसकी सेंसिटिविटी बोला करते थे। तो ये है सेंसिटिविटी। और सेंसिटिविटी बढ़ाने के लिए क्या क्या कर सकते हो आप देखो, फेरों की संख्या बढ़ा दो, ओके, और आप यहाँ पर क्या कर दो, अपने पास में बी, बी का मान बढ़ा दो, और आप ए का मान बढ़ा दो, क्षेत्रफल बढ़ा दो कुंडली का, तो और सी का मान मतलब ऐठन गुणांक जो है उसको घटा दो। तो इस प्रकार से आपकी चल कुंडली धारा मापी की सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है। बेटा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कम आता है बट आएगा तो भूल जाएगा, इसलिए इसको घर से करके जाना। बस ये फॉर्मूला आपको याद रहेगा तो आप सब कुछ कर लोगे। तो मेनली इस फॉर्मूले को ड्राइव कर लेना, आपको पता है कैसे ड्राइव होता है। Okay, C theta is equal to होता है एक्सटर्नल टॉर्क जो होता है बीना। मैं इसको चलो बातों बातों में बता ही देता हूँ किस तरीके से डिराइव होता है। तो आपको पता है कि जो कुंडली पर टॉर्क लगता है वो कितना होता है, वो होता है बीना।
और जो ऐंठन बल गुण लगता है वो कितना होता है? सी थीटा। ओके, तो दोनों बराबर हो जाएँगे। तो हमको क्या निकालना है? विक्षेप प्रति एकांक धारा, तो कितना हो गया? बी एन ए अपॉन कितना? सी। और विक्षेप प्रति एकांक धारा को ही हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं क्या, क्या बोलते हैं भाई इसको? सेंसिटिविटी, है ना, सुग्राहिता। वे किसकी सुग्राहिता? विक्षेप मापी की सुग्राहिता। यस, तो बस हो गया, ये बन जाएगा, तो सब कुछ बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। हाँ, लॉरेंज बल किसे कहते हैं? गतिमान आवेश अगर किसी चुंबकीय क्षेत्र में पहुंचता है तो उस पर एक बल लगता है, उसे हम बोलते हैं लॉरेंज बल, और ये होता है F equal to Q V B sine theta. Yes, स्वप्रेरण और अन्योन प्रेरण में दो अंतर लिखिए। तो मैंने बताया था स्वप्रेरण खुद की कुंडली में होता है, अन्योन प्रेरण जो होता है बाजू में रखी हुई कुंडली में हुआ करता है, ठीक है ना। यस, तो एक तो ये हो गया, स्वप्रेरण को गुणांक का मान L होता है और अन्योन प्रेरण गुणांक का मान क्या होता है? M होता है। दोनों के फॉर्मूले लिख दीजिएगा, इस तरीके से ये दो अंतर हो जाएंगे। अपचाई और उच्चाई ट्रांसफार्मर में अंतर बहुत ही सिंपल है। अपचाई मतलब जो वोल्टेज को कम करता है, उच्चाई मतलब जो वोल्टेज को बढ़ाता है। अपचाई में N1 कम होता है, अपचाई अपचाई में N1 ज़्यादा होता है और N2 कम होता है, मगर उच्चाई में N1 कम होता है और N2 ज़्यादा होता है। तो N1 और N2 में रिलेशन लिख दीजिएगा, ठीक है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्तें तो मैंने बताया था, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए प्रकाश किरण क्या होनी चाहिए? सघन से विरल माध्यम की ओर गमन करनी चाहिए। और दूसरा दूसरा कंसेप्ट क्या है? दूसरा कंसेप्ट ये है कि जो आपतन कोण का मान है, आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज़्यादा होना चाहिए, तो theta greater than I C. ये लिख लो आप लोग सभी लोग। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्तें दो शर्तें हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्तें नंबर वन है, प्रकाश किरण सघन से विरल में जानी चाहिए। मैंने क्लास में आप लोग को एक्सपेरिमेंट करके दिखाया था, पानी में ग्लास भर के, कि किस तरीके से किरण दूसरे माध्यम में न जाकर के उसी माध्यम में लौट आती है। तो पहला रूल क्या है कि प्रकाश किरण उसी माध्यम में किसमें, सघन से विरल में जानी चाहिए। लिखिए, फर्स्ट है प्रकाश किरण जो है सघन से विरल माध्यम में जानी चाहिए। दूसरा दूसरा आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज़्यादा होना चाहिए। आपतन कोण का जो मान है वो क्रांतिक कोण से ज़्यादा होना चाहिए। डन। देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, तारे टिमटिमाते हैं कारण लिखिए। तारों के टिमटिमाने का आपको कारण बताना है कि तारे टिमटिमाते क्यों। तो तारे क्यों टिमटिमाते हैं? एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन यानी कि वातावरणीय अपवर्तन के कारण जो होते हैं तारे टिमटिमाया करते हैं। ओके, जब तारों से किरणें चलती हैं तो तारों के पास माध्यम क्या है? तारों के पास माध्यम है विरल।
और हमारे पास आते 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 क्या होता है, ये अभिलंब की ओर झुकती जाती हैं, मतलब इस तरीके से हमारी आँखों में झुक करके आया करती हैं इस तरीके से। परंतु हमारा ब्रेन जो होता है, जब इस लाइट हमारे आँखों में पड़ती है तो हमारा ब्रेन किस तरफ देखता है, हमारा ब्रेन देखता है लाइन ऑफ साइट की तरफ। तो लाइन ऑफ साइट मतलब इसकी जो दिशा बनेगी कुछ बिल्कुल सीधी बनेगी स्ट्रेट लाइन में। तो ये जो तारा यहाँ पर चल रहा है वो हमको यहाँ पर दिखाई देगा कुछ देर के लिए, ओके। और वातावरण जो हमारा है वायुमंडल, वो हवा की कई लेयर से मिलकर के बना है, जिनमें कि तापमान के कारण इनके घनत्व में सतत प्रभाव, सतत परिवर्तन होता रहता है। इसलिए कभी आपकी इमेज तारे की यहाँ बनती है और कभी तारे की इमेज यहाँ बनती है। तारा हमको एक जगह रुका हुआ नहीं दिखाई देता। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं कि क्या प्रभाव हो रहा है, इसको बोलते हैं तारे का टिमटिमाना, तारे का टिमटिमाना। तो यहाँ पर आपको ये जरूर लिखना है कि हमारे जो वायुमंडल में होता है वायुमंडलीय अपवर्तन, तो एक नाम जरूर जोड़ लीजिए, चाहे वो सूरज का उगना हो, लाल दिखाई देना, नीला दिखाई देना, जो भी मतलब है सब कुछ है, परख नली का ऊपर दिखाई देना, सिक्के का ऊपर दिखाई देना, इन सब में एक चीज़ आपको जरूर लिखना है, वायुमंडलीय मंडलीय अपवर्तन। मतलब वायुमंडल के केसेस के लिए आपको वायुमंडलीय अपवर्तन लिखना है। अगर परख नली वाला क्वेश्चन आ जाए तो सिंपल अपवर्तन ही लिखना है, क्योंकि वायुमंडल से उसका कोई रिलेशन नहीं है। मगर तारे हो गए, है ना, और बाकी जो चीज़ें होती हैं वो, वो हमको जैसे सूरज, सूर्य का किरण जो है, सूर्य जो होता है पहले ही उग जाता है और बाद में डूबता है, तो उसका कारण भी क्या है, वायुमंडलीय अपवर्तन। ठीक है, इसका कारण है वायुमंडलीय अपवर्तन। और क्योंकि जो हमारा वायुमंडल है वो एक जैसा नहीं है, एक जैसा मतलब समांग नहीं है, विषमांग है, मतलब कहीं पर उसमें घनत्व ज़्यादा है और कहीं पर घनत्व कम है। तो देखा जाए तो कहीं पर अपवर्तनांक ज़्यादा है और कहीं पर अपवर्तनांक कम है। मतलब ऊपर की तरफ आप जाएंगे तो वायुमंडल विरल है और नीचे की तरफ जाएंगे तो वायुमंडल सघन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दहली आवृत्ति क्या है? तो वह न्यूनतम आवृत्ति जिससे कम आवृत्ति पर आने पर आने वाला फोटॉन प्रकाशीय इलेक्ट्रॉन को ना निकाल पाए, उस आवृत्ति को क्या बोलते हैं? दहली आवृत्ति बोला करते हैं। चलिए द्रव्य तरंगे देखिए, द्रव्य तरंगे क्या है? प्रत्येक गतिमान कण के साथ एक तरंग संबद्ध होती है, उसको हम बोलते हैं द्रव्य तरंगे। फॉर्मूला होता है lambda equal to H upon P और एच अपॉन एम वी। अगर द्रव्यमान कण का द्रव्यमान एम है तो फॉर्मूला क्या होता है, H upon M V. Note कर लीजिए। तो ये है द्रव्य तरंगे और उनका यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, wavelength, okay, lambda equal to H upon M V. Okay, द्रव तरंगों का ही दूसरा नाम है डी ब्रॉगली तरंग, क्योंकि इनके बारे में डी ब्रॉगली ने बताया था, इसलिए इनको डी ब्रॉगली तरंगे भी बोलते हैं। तो चलिए द्रव तरंगे यहाँ पे फिनिश हो गई हैं, अगले पेज की तरफ बढ़ते हैं। अगला पेज क्या कह रहा है देखिए, लेज़र से क्या अभिप्राय? भाई लेज़र सिलेबस से हट चुका है, इसलिए लेज़र छोड़ दो। लेज़र के प्रमुख उपयोग ये भी हट चुका है, पुराना सिलेबस में था, ये हट चुका है। हाँ ये क्वेश्चन सही है। परमाणु के आयनन विभव से आप क्या समझते हैं? परमाणु के आयनन विभव से आप क्या समझते हैं? देखिए, ये परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन को अगर आप भी वोल्टेज में रख दोगे, किसी वोल्टेज में किसी विभव में रख दोगे, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? एक्साइट हो जाएगा, उत्तेजित हो जाएगा और हो सकता है इलेक्ट्रॉन को छोड़ करके निकल जाए। तो वह विभव जिस पे कोई दिया गया परमाणु आयनित हो जाता है उसको क्या बोलोगे आप? आयनन विभव बोलोगे। वह विभव जिस पे कोई परमाणु जो है आयनित हो जाता है उस विभव को आप क्या बोलोगे? आयनन विभव बोलोगे, ठीक ना। और उस पर वो विभव पे वो परमाणु जो होगा आयनित होकर के एक आयन बना लेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। समस्थानिक मैंने आपको बताया था, समस्थानिक याद रखिए। देखिए सिक्स सी ट्वेल्व और सिक्स सी फोर्टीन, ये कार्बन के दो समस्थानिक दिए गए हैं। इनमें जो होता है, इनमें प्रोटॉनों की संख्या समान होती है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है, परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। यानी जिनके परमाणु क्रमांक समान होते हैं और परमाणु भार भिन्न भिन्न होते हैं, ऐसे तत्वों को, ऐसे तत्वों को हम क्या बोलते हैं? ऐसे तत्वों को हम समस्थानिक बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया समस्थानिक की बात। अगला गॉस का प्रमेय लिखिए एवं सिद्ध कीजिए, तो आपको सिद्ध करना है phi is equal to one by epsilon naught into Q. ये बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, इसको करके जाइए। तीन नंबर का आने वाला है पहला चैप्टर, तीन मार्क्स में ये दिया जा सकता है। सिंपल सा डेरिवेशन है, phi is equal to Q by epsilon naught जो है आप इसको कर लीजिए। किसके लिए कर लीजिए? वृत्ताकार नहीं गोलाकार जो स्फेट्रिक सिमेट्रिक होती है, है ना, एकांक आवेश क्यू आवेश के कारण, सॉरी not एकांक आवेश, क्यू आवेश के कारण जो है ये गॉसियन रीजन बनाइए और इसको आप सॉल्व कर लीजिए। फाई जो आएगा, फ्लक्स जो आएगा वो क्यू बाई एप्सिलॉन not आ जाएगा। चलिए अगला देखिए, गॉस की प्रमेय के द्वारा कूलाम के व्युत्क्रम वर्ग का नियम प्राप्त करिए। तो बिल्कुल यहाँ पर एक काम करते हैं, यहाँ पर पहले विद्युत क्षेत्र निकालते हैं और विद्युत क्षेत्र के बाद क्यू नॉट रख देते हैं और उसके बाद फार्मूला रख देते हैं F equal to Q naught into E. तो गॉस के नियम का सहायता से आ जाता है हमारे पास कूलाम का नियम, तो ये भी डेवलप कर लेंगे। धारा विद्युत के अंदर किरचॉफ का नियम, तो किरचॉफ के दोनों नियम की प्रैक्टिस कर लीजिए। किरचॉफ का पहला नियम जो कि किरचॉफ का करंट लॉ था कि किसी सर्किट के परिपथ के किसी जंक्शन पर, जंक्शन को संधि बोलते हैं, संधि पर मिलने वाली समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग कितना होता है? शून्य होता है, मतलब सिग्मा आई बराबर जीरो, मतलब आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, 10 वोल्ट विद्युत वाहक बल 3 वोल्ट आंतरिक प्रतिरोध वाली बैटरी में से किसी प्रतिरोध को संयोजित करने पर परिपथ में 0.5 की धारा प्रवाहित होती है। प्रतिरोधक का मान व बैटरी की टर्मिनल वोल्टता ज्ञात कीजिए। तो देखिए आपको करंट दी गई है, विद्युत वाहक बल दिया गया है। सबसे पहले V निकालना आपको पास, तो V का फॉर्मूला होता है V equal to E minus I R, V equal to E minus I into R.
ठीक है, तो चलिए इसको फाइंड कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, यहीं पर कर लिया जाए। विद्युत वाहक बल कितना है, 10 है, माइनस करंट कितनी जा रही है, 0.5 जा रही है, ओके। और इसके बाद में आपके पास में जो ये है आर, स्मॉल आर कितना दिया है, 3, तो जी टेन माइनस कितना हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, तो वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। और दस में से नौ एक जाता तो नौ और पाँच और चले गए, तो आंसर वोल्टेज कितना मिलेगा भाई साहब, आपको मिलेगा वोल्टेज 8.5 वोल्ट। वोल्टेज कितना मिलेगा आपको, 8.5 वोल्ट। अब कह रहा है कि बैटरी की टर्मिनल वोल्टेज साथ में प्रतिरोधक का मान भी निकालना है, तो आपको कैपिटल आर भी निकालना है। तो कैसे निकालेंगे कैपिटल आर? देखिए फॉर्मूला सिंपल है, capital V equal to I R भी होता है, क्योंकि रेजिस्टेंस से करंट जारी होती तो V equal to I R. V आपके पास कितना आ चुका है, 8.5 आ चुका है। करंट का वैल्यू आपको पता है कितना है, 1.5 है करंट की वैल्यू कि 0.5, एक मिनट 0.5 बच्चों सॉरी, इसको 0.5 कर लो। करंट की वैल्यू जो है वो कितनी है, 0.5 है, एक सेकेंड, हाँ यस, तो करंट की वैल्यू 0.5 पुट कर दो, आर का मान पता चल जाएगा। चलिए यहाँ पे तो अपने पास में कितना आ गया, 8.5 अपॉन 0.5, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो गया, 5 से कितने बार 17 ओम आ जाएगा, तो आंसर आर इक्वल टू कितना हो गया, 17 ohm, 17 ohm. Okay, 17 ohm is the correct answer. तो ये हो गया अपने पास में वोल्ट, ये वाला क्वेश्चन किया ना हम लोगों ने, हाँ यस, इसके और वाला क्वेश्चन। चलिए अगला देखिए, वोल्ट मीटर और विभव मापी में अंतर समझाइए। तो वोल्ट मीटर और विभव मापी में अंतर, वोल्ट मीटर जो होता है ये डायरेक्टली धारा लेता है, ओके, और विभव मापी जो होता है ये जीरो डिफ्लेक्शन, शून्य विक्षेप विधि के सिद्धांत पर कार्य करता है, शून्य विक्षेप विधि के सिद्धांत पर काम करता है। इसमें आप जो होते हैं एक अधिकाधिक प्रतिरोध आर का इस्तेमाल श्रेणी क्रम में करते हैं, श्रेणी क्रम में करते हैं, और इसमें क्या करते हैं आप, इसमें जो होती हैं बैलेंस स्थिति को ढूंढा करते हैं, इसमें जो है बैलेंस स्थिति को आप ढूंढा करते हैं, ठीक है, यस। इसमें किसका इस्तेमाल होता है, इसमें इसको बनाने के लिए गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल हुआ करता है, इसको बनाने के लिए गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल होता है, इसको बनाने के लिए गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल नहीं होता है। और भी जो विच अंतर हैं उनको आप देख लीजिए बुक से और इसको तैयार कर लीजिए इस क्वेश्चन को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ, दो सेल जिनके विद्युत वाहक बल E1 और E2 हैं, आंतरिक प्रतिरोध R1 और R2 है, श्रेणी क्रम में संयोजित करने पर इनके तुल्य विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए। तो बहुत ही सिंपल है, श्रेणी क्रम में संयोजित करने पर जो तुल्य विद्युत वाहक बल आएगा वो कितना हो जाएगा इसका E1 plus E two. Okay, श्रेणी क्रम में जो विद्युत वाहक बल होता है ऐड हो जाता है। ओके, तो श्रेणी क्रम में जो विद्युत वाहक बल आएगा वो कितना आ जाएगा, E one plus E two. E one और ई टू हैं, प्रतिरोध आर वन और are to हैं, ठीक है ना। तो श्रेणी क्रम में संयोजित करने पर तुल्य विद्युत वाहक बल, तो इस तरीके से इसको बना लीजिए आप। देखिए आपके पास में एक पहली बैटरी है, ई वन के साथ क्या जुड़ा है, स्मॉल आर वन, और दूसरा जो बैटरी है ये जुड़ी हुई है ई टू के साथ क्या जुड़ा है, स्मॉल are to. और मान लीजिए बाहर आपके पास में एक रेजिस्टेंस,
और दूसरा जो बैटरी है ये जुड़ी हुई है।
ई टू के साथ क्या जुड़ा है? स्मॉल are to और मान लीजिए बाहर आपके पास में एक
एक सेकेंड, यस, तो इस तरीके की व्यवस्था हमने बना ली है, है ना। पहली बैटरी ई वन के साथ आर वन, दूसरी बैटरी ई टू के साथ are to. तो यहाँ पर टोटल जो करंट का मान आएगा हमारे पास में, टोटल करंट का मान कितना हो जाएगा, I is equals to, है ना। देखिए यहाँ पे सबसे पहले टोटल वोल्टेज यहाँ पे डायरेक्टली ऐड हो जाएँगे, तो I is equal to total voltage E one plus E two upon total series में रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, R one plus R two plus का कितना आर, ठीक है। तो यहाँ पर
are one
plus are two plus का आर हो जाएगा ना, टोटल रेजिस्टेंस नीचे पे सीरीज में आके।
are ठीक है? तो यहाँ पर सीरीज़ में आके
तो यहाँ से ई आई इक्वल टू जो फॉर्मूला बनता है I is equal to E upon R हुआ करता है। I is equal to E upon R से यदि ये मैं इसको कंपेयर करता हूँ देखिए, तो ई इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, E one plus E two, E is equal to E one plus E two. तो ये टोटल आपने जो है टोटल कुल विद्युत वाहक बल आपने सीरीज का लिख दिया इस तरीके से। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि व्यतिकरण क्या हुआ करता है, इसका एक उदाहरण लिखिए। तो व्यतिकरण आप जानते हैं कि जब प्रकाश किरणें, प्रकाश की तरंगें किसी माध्यम के बिंदु पर टकराती हैं तो कुछ बिंदुओं पर ऊर्जा बढ़ जाती है और कुछ बिंदुओं पर ऊर्जा घट जाती है, इसको अपन बोलते हैं क्या, व्यतिकरण, ठीक है। और इसका उदाहरण देख करके आप बताइए मुझे क्या होता है इसका उदाहरण। क्रांतिक कोण तथा माध्यम के अपवर्तनांक में संबंध स्थापित कीजिए। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, क्रांतिक कोण और माध्यम के अपवर्तनांक में संबंध क्या होता है, संबंध इसका mu is equals to one upon sine C, mu is equal to one upon sine C इसका संबंध हुआ करता है।
संबंध हुआ करता है।
चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कहा गया है एन तथा पी प्रकार के अर्धचालकों में अंतर बताइए। तो एक तरफ एन बना लीजिए, एक तरफ पी बना लीजिए, बहुत ही सरल क्वेश्चन है, सामान्य क्वेश्चन है। एन प्रकार के अर्धचालक और पी प्रकार के अर्धचालकों में क्या क्या अंतर होते हैं। एन प्रकार के अर्धचालक जो होते हैं पंच संयोजी अशुद्धि से मिलकर बने होते हैं और पी प्रकार के अर्धचालक जो होते हैं वो त्रिसंयोजी अशुद्धि से मिलकर के बने होते हैं, ठीक है ना। यस, एन प्रकार के अर्धचालकों में बहुसंख्यक आवेश वाहक कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, और पी प्रकार के अर्धचालकों में बहुसंख्यक आवेश वाहक होल हुआ करते हैं।
होल हुआ करता है।
यस, चलिए अगला देखिए, ट्रांजिस्टर का ये तो सिलेबस से हट चुका है, एनपीएन ट्रांजिस्टर कोई आना ही नहीं है। हाँ चलिए, तो ये आपका पेपर नंबर थ्री अभी चल रहा है, कंटिन्यू है। क्वेश्चन नंबर एटीन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर एटीन पे अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के फैराडे के दो नियम। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पक्के से आएगा। तो पहला नियम मैंने बताया था कि जब तक है जान, मतलब कि जब तक फ्लक्स में परिवर्तन होता रहेगा तब तक आपका विद्युत वाहक बल बनता रहेगा। और दूसरा नियम मैंने आपको बताया था, क्या था दूसरा नियम? दूसरा नियम था कि प्रे, प्रेरित विद्युत वाहक बल जो होता है वो फ्लक्स में परिवर्तन के समानुपाती होता है, मतलब E proportional to D phi by D T, E proportional to D phi by D T ये हुआ करता है।
दूसरा नियम था,
तो दूसरा नियम ये हो गया।
दूसरा नियम ये हो गया।
नोट कर लें।
नोट कर
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक लंबी परिनालिका के स्वप्रेरकत्व मतलब कि खुद की परिनालिका जो होती है इसके स्वप्रेरकत्व का व्यंजक मैंने आपको निकलवा रखा है, N equal to mu naught upon four pi N square L A करके जो भी डेरिवेशन आता है उसको कर डालिए। ओके, उसको बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पहले मैंने दोनों डेरिवेशन में से एक कोई पक्का आता है, या तो एल का आएगा या तो एम का आएगा, मतलब स्वप्रेरकत्व का आ जाए या अन्योन्य प्रेरकत्व का आ जाए, दोनों डेरिवेशन कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, A mu W into W mu A into W mu G है, sorry A mu W into W mu G into G mu A की वैल्यू आपको वन सो करनी है। तो चलिए इसको कर देते हैं अपन।
कर देते हैं अपन।
हम्म, A mu W into W mu G into G mu A, copy में लिख लीजिए, A mu W into W mu G into G mu A equal to आपको वन शो करना है।
Into W mu G into G mu A equal to आपको वन शो करना है।
ठीक है, तो देखिए अपन जानते हैं कि one mu two is equal to होता है कितना, mu two upon mu one. One mu two equal to कितना होता है, mu two upon mu one. तो ए म्यू डब्ल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा,
कितना mu two upon
तो ए म्यू डब्ल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखिए ए म्यू डब्ल्यू यहाँ पे हो जाएगा mu W mu water upon mu air multiply by mu glass upon mu water और multiply by mu air upon mu glass. तो यहाँ पर आपने इसको ब्रेक करके लिख दिया। अब क्या करेंगे आप यहाँ पे,
mu air multiply break करके लिख दिया।
और आप यहाँ पे करेंगे, चलिए कैंसिल कर दीजिए, तो म्यू ग्लास से म्यू ग्लास कैंसिल हो गया, वाटर से वाटर कैंसिल हो गया, एयर से क्या हो गया, एयर कैंसिल हो गया, सारे के सारे कैंसिल हो गए। आंसर आपके पास कितना आ गया, वन आ गया है। ओके, सो डन, करेक्ट हो गया ये। बोलो बन जाएगा बच्चों, क्लियर है सभी को?
Yes sir.
हाँ, और एक फार्मूला और नोट कर लो कि one mu two is equal to होता है mu two upon mu one, one mu two is equal to होता है mu two upon mu one is equals to V one upon V two, ठीक है ना। One mu two equal to equal to mu two upon mu one is equal to V one upon V two.
One mu is equal to V one upon equal to mu two upon mu one is equal to V one upon V two.
Yes,
Yes.
ठीक है, तो आप इसको वेलोसिटी के कंसेप्ट से भी कर सकते हैं, बट ये ठीक है आपके पास में, ठीक है ना। तो कभी भी आपके पास वन म्यू टू आ जाए तो इसको आप जो है mu two upon mu one की फॉर्म में लिख करके कर लो क्वेश्चन को, बहुत आसानी से हो जाएगा।
So one mu two बहुत आसानी से हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 19 का सेकंड पार्ट क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 19 का पहला पार्ट तो आपने देख लिया। क्वेश्चन नंबर 19 का सेकंड पार्ट कह रहा है संपर्क में रखे हुए दो पतले लेंसों की संयुक्त फोकस लेंस के लिए व्यंजक उत्पन्न कीजिए। तो दो लेंसों को रख करके जो संयुक्त फोकस लेंस का डेरिवेशन बनता है वो मैंने करा रखा है। क्या बनता है, one upon F equal to, है ना, one upon F one plus one upon F two. तो बहुत ही ईजी डेरिवेशन है, इसको कर लीजिए। One upon F equal to one upon F one plus one upon F two.
इस डेरिवेशन को लगा डालिए। दो लेंस रखने हैं। सबसे पहले पहले वाले में फोकल लेंथ का फॉर्मूला लगता है one upon V minus one upon U, फिर दूसरे वाले में लगता है formula one upon V minus one upon U, दोनों को ऐड कर देते दोनों फोकल लेंथ को, तो कंबाइंड फोकल लेंथ आपकी आ जाती है one upon F equal to one upon V minus one upon U. चलिए, तो जितने भी लेंस के डेरिवेशन हैं उनको एक बार कर डालिए, लेंस के डेरिवेशन, प्रिज्म के डेरिवेशन, क्योंकि ऑप्टिक्स बहुत बड़ी है, ऑप्टिक्स के से क्या पूछ लेगा कुछ पता वता है नहीं, इसलिए इसको करना ही पड़ेगा हम लोग को। ठीक है, चलिए अब सेक्शन डी स्टार्ट करते हैं। प्रादर्श प्रश्न पत्र का section number D, section C हो चुका है, अब सेक्शन डी स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, बिंदु आवेश के कारण आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E is proportional to one upon R square या inversely proportional to R square. First का ऑप्शन थ्री है। अति चालक पदार्थ की चालकता होती है, याद रखिएगा इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है। देखिए इसमें मुझे भी कंफ्यूजन हो जाता है, इसमें लिखा होता है बहुत अत्यधिक और अनंत, तो इसका करेक्ट आंसर है अनंत, क्योंकि अतिचालक का जो रेजिस्टेंस होता है वो किसके इक्वल होता है, लगभग जीरो के इक्वल होता है। इसलिए यहाँ पर जो आपके पास में चालकता मानी गई है, चालकता इक्वल टू कितना हो जाएगा, अनंत हो जाएगी। ठीक है,
इक्वल टू कितना हो जाएगा? अनंत हो जाएगी।
बोलो क्लियर है बच्चों?
क्लियर है बच्चों?
हाँ, क्योंकि दो चीजें यहाँ पे आ रही हैं कि अतिचालकता अनंत होगी कि बहुत अधिक, तो इसका आंसर अनंत ही याद रखिए, इसका आंसर अनंत है। एक आदर्श एमीटर का प्रतिरोध कितना होना चाहिए, लगभग भाई बहुत बहुत कम, क्या आदर्श बोल दिया ना, होना तो वैसे सामान्य का बहुत अधिक होना चाहिए, बहुत कम होना चाहिए, मगर आदर्श की बात कर दी तो आदर्श का शून्य होता है, और अगर वोल्ट मीटर बोल दिया जाए आदर्श वोल्ट मीटर, तो उसका प्रतिरोध कितना होता है, अनंत हुआ करता है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक कितना होता है, वेबर होता है। प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि कितनी होती है भाई साहब, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि होती छह हजार एंगस्ट्राम से लेके चार हजार एंगस्ट्राम से लेके छह हजार एंगस्ट्राम, सात हजार तक, सॉरी सात हजार तक हुआ करता है।
हजार एंगस्ट्राम
तो चार हजार को लिख दोगे तो हजार में तीन जीरो, और एंगस्ट्राम मतलब टेन की पावर माइनस टेन, तो टेन की पावर माइनस टेन में तीन जीरो और चले गए तो टेन की पावर माइनस सिक्स बचा।
पावर माइनस
टेन की पावर माइनस सिक्स के सिक्स के पास में कौन बैठा हुआ है, देखिए यहाँ पे कह रहा प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि आपको बतानी है, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि।
पावर माइनस तरंग दैर्ध्य की कोटि
तो जो प्रकाश का तरंग दैर्ध्य हुआ करता है वो 4000 एंगस्ट्राम से 6000 एंगस्ट्राम के बीच में हुआ करता है। तो यहाँ पर आंसर दिया गया है टेन की पावर माइनस फोर मीटर, बिल्कुल सही दिया गया। देखिए तो एंगस्ट्राम में टेन की पावर माइनस सिक्स, एक minute, one angstrom equal to ten की पावर माइनस टेन मीटर, तो 4000 से लेकर के 5000 के बीच में कोई भी एंगस्ट्राम आएगा तो वो टेन की पावर माइनस सेवन मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना।
माइनस सिक्स
हम्म तो यहाँ पर ऑप्शन जो है गलत लिख रहे हैं, यहाँ पर कोई ऑप्शन, क्योंकि टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर जो है भाई, टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर या टेन की पावर माइनस फोर मीटर, ये तो आंसर में हमारा आ ही नहीं रहा है, कहाँ से आप ले आओगे? चार हज़ार एंगस्ट्राम से लेके सात हज़ार एंगस्ट्राम के बीच में है ही नहीं है। तो आंसर कितना होना था? टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर, तो इसका आंसर है दो ऑप्शन, है ना, ये गड़बड़ लग रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है, एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में अभिदर्शक लेंस होता है। अभिदर्शक लेंस, देखो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में आपके पास जो बैक्टीरिया वगैरह की होती हैं स्लाइड, उनको आपको एकदम लेंस के अभिदर्शक के एकदम पास में रखना पड़ता है। तब आपने देखा होगा माइक्रोस्कोप में जो साइंटिस्ट वगैरह लोग होते हैं वो देखते हैं, है ना, फार्मासिस्ट लोग देखते हैं। तो इसकी फोकस दूरी क्या होनी चाहिए? बहुत छोटी होनी चाहिए, है ना। तो आंसर छोटे द्वारक का, छोटे द्वारक का उत्तल लेंस, छोटे द्वारक का उत्तल लेंस, तो इसका आंसर है सी, छोटे द्वारक का उत्तल लेंस। ठीक है, तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए जो अभिदर्श, अभिदर्शक लेंस होता है वो क्या होता है? वो होता है छोटे द्वारक का उत्तल लेंस। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी अर्धचालक में विद्युत का प्रवाह क्या होता है? भाई अगर शुद्ध अर्धचालक की बात की जा रही है तो अर्धचालक कैसा भी हो, विद्युत का प्रवाह दो लोगों की वजह से होता है, एक मुक्त इलेक्ट्रॉन और दूसरा होल। तो आंसर मुक्त इलेक्ट्रॉन तथा विवर होल दोनों का प्रवाह ही होता है विद्युत का प्रवाह। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों का प्रतिरोध क्या होता है? घटता है। अभी बता दिया मैंने कि ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों का प्रतिरोध घटा करता है। एसआई पद्धति में चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या है भाई साहब? टेस्ला है, है ना, टेस्ला है या न्यूटन पर एम्पियर मीटर, याद कर लीजिए न्यूटन पर एम्पियर मीटर को ही टेस्ला बोलते हैं, न्यूटन पर एम्पियर मीटर चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक। दिष्ट धारा की आवृत्ति जीरो होती है भाई साहब, दिष्ट धारा बिल्कुल सीधे चलती है ना, इसकी आवृत्ति कितनी होती है? जीरो होती है। निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंगों के वेग का सूत्र, देखो मैंने कल कराया था आपको कि निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंगों की वेग कितना होता है? सी, और सी इक्वल टू होता है one upon under root mu naught epsilon naught. Okay, C equal to one upon mu naught epsilon naught. और याद कर लीजिए कि E is equal to E naught equal to B naught by C, ये भी मैंने मैंने कल बताया था कि E naught equal to B naught by C. चलिए अगले देखिए, एक स्वस्थ नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्वस्थ नेत्र की विभेदन सीमा कितनी होती है? स्वस्थ नेत्र की विभेदन, तो विभेदन सीमा हट चुका है, उसको मत पढ़िए। एक गतिमान कण के साथ प्रत्येक एक क्या संबद्ध होती है? तरंग संबद्ध होती है, जिसको आप बोलते हैं क्या? मैटर वेव, है ना, मतलब कि कौन सी तरंगे बोलते हैं भाई बोलो हिंदी में मैटर वेव को?
द्रव्य तरंगे, द्रव्य तरंगे बोलते हैं, ठीक है ना, यस।
द्रव्य द्रव्य
चलिए सही जोड़ी बनाना है। चल कुंडल धारामापी, तो चल कुंडल धारामापी किस पर सिद्धांत पर आधारित है? चल कुंडली धारामापी धारा के चुंबकीय प्रभाव पर आधारित है। प्रेरण प्रतिघात, प्रेरण प्रतिघात से कौन मिल रहा है? प्रेरण प्रतिघात से अनुप्रस्थ हार्वे, ये का शुद्ध अर्धचालक, ओमेगा एल, तो XL equal to omega L होता है, बिल्कुल सही। रेडियो तरंग, रेडियो तरंगे क्या हुआ करती हैं? रेडियो तरंगों की खोज जो है सन 1904 में की थी। ओके, रेडियो तरंगों की खोज किसने की थी? सन 1904 में। विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती हैं भाई? अनुप्रस्थ होती हैं। इलेक्ट्रॉन के लिए, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन के लिए जो न्यूनतम ऊर्जा होती है उसको हम क्या बोलते हैं? कार्यफलन बोलते हैं। थॉमसन का मॉडल इलेक्ट्रॉन का किसने दिया था भाई साहब? इलेक्ट्रॉन के लिए दिया था, है ना, इसको मिटा दूं भाई। थॉमसन का मॉडल, इलेक्ट्रो परमाणु का Thomson model, question number six, तो सिक्स का, एक मिनट कुछ मिस्टेक हो गई है, हाँ सिलिकॉन देखिए क्या होता है, शुद्ध अर्धचालक होता है। सिलिकॉन जो होता है शुद्ध अर्धचालक होता है। अच्छा, विलियम हर्शेल यहाँ पे है। ओ, विद्युत चुंबकीय तरंगों की बात नहीं हुई है, ये बात हुई है किसकी? यहाँ पे रेडियो तरंगों की बात हुई है, है ना, रेडियो तरंगों की बात हुई है। तो रेडियो तरंगों में आपके पास विलियम हर्शेल ने रेडियो तरंगों की खोज की थी, तो इसको चेंज कर लीजिए भाई, मैं मैक्सवेल पे चला गया था, तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा, चेंज कर दीजिए, रेडियो तरंगों का है विलियम हर्शेल, तो थर्ड का हो जाएगा फोर्थ, विलियम हर्शेल। और थॉमसन का जो मॉडल आया था वो कब आया था भाई साहब? थॉमसन का मॉडल था 1904 में। ऐसे टाइप के ये सन वगैरह याद रखने के क्वेश्चन कम ही आते हैं, इनको देख के डरना मत, है ना, क्योंकि इतना ज़्यादा कोई मैटर नहीं करता है कि आपको सन वगैरह याद है कि नहीं है। ये साइंस वाला पार्ट थोड़ा ना है कि सन वगैरह याद कर रहे हो। हाँ, थोड़ा बहुत जानकारी होनी चाहिए, दो तीन बार याद रख लेना तो ठीक है, आ भी गया तो बना दिया अपन ने, परंतु साइंटिफिक नहीं है कि ऐसे क्वेश्चन दिए जाएं। अमीटर को विद्युत परिपथ में किसमें साथ जोड़ा जाता है? देखिए विद्युत परिपथ बोल रहा है, अभी मैंने बोला था अमीटर को विद्युत परिपथ के साथ किसमें जोड़ा जाता है? श्रेणी क्रम में, बिल्कुल सही बात है, सीरीज में जोड़ोगे। अगला, किसी प्रणालिका के अंदर नर्म लोहे का कोड रखने पर स्वप्रेरकत्व क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, बिल्कुल सही बात है, स्वप्रेरकत्व बढ़ जाएगा। अगला, विद्युत चुंबकीय तरंगों में कितना आवेश होता है? अरे भैया विद्युत चुंबकीय तरंगें किसी आवेश से नहीं बनी होती, इनका आवेश कितना होता है? शून्य होता है। प्लांक नियतांक का मान तथा विमीय सूत्र, तो प्लांक नियतांक देखिए ई इक्वल टू कितना होता है? H nu, E equal to H nu, तो एच इक्वल टू कितना हो गया? एच इक्वल टू हो गया ई अपॉन न्यू, और न्यू मतलब एक बटे आवर्तकाल, तो कितना हो गया ई इंटू टी, तो इसकी इकाई क्या होगी? जूल सेकेंड, क्या होगी? Joule second, E for joule और टी फॉर सेकेंड, तो इसकी जो इकाई होगी वो कितनी होगी? जूल सेकेंड होगी।
चलिए, पॉजिट्रॉन की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम मुझे खुद याद नहीं है, इनका नाम है कार्ल एंडरसन। ओके, पॉजिट्रॉन की जो खेच खोज की थी उसका नाम है कार्ल एंडरसन। नाभिक का घनत्व मैंने आपको क्लास में निकलवाया था। नाभिक का घनत्व होता है two point three into ten की पावर ट्वेंटी, टेन की पावर सेवनटीन किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ये नाभिक का घनत्व है। धातुओं के लिए ऊर्जा अंतराल, धातुओं में जो चालन बैंड होता है संयोजकता बैंड के ऊपर रखा होता है, इसलिए धातुओं में ऊर्जा अंतराल का मान कितना होता है, शून्य होता है। चलिए, किसी माध्यम के परावैद्युतांक को परिभाषित कीजिए, किसी माध्यम के परावैद्युतांक को परिभाषित कीजिए। तो आपको पता है कि माध्यम में लगने वाला बल बराबर होता है हवा में लगने वाले बल का कुछ हिस्सा। ओके, तो के इक्वल टू कितना आ जाएगा, F zero upon F medium, K is equal to F zero upon F medium. तो माध्यम का परावैद्युतांक कैसे परिभाषित हो जाएगा, किसी माध्यम का परावैद्युतांक है ना, क्या होता है, जब दो आवेशों को वायु में रखा जाए तो उनके बीच में लगने वाला बल, और जब उनको माध्यम में रखा जाए तो उनके बीच में लगने वाले बल के अनुपात को माध्यम का परावैद्युतांक कहते हैं। तो ये बलों का अनुपात है। पहली कंडीशन में बल किसमें रहेंगे, बल बल लगेंगे तब जब आवेशों के बीच में माध्यम क्या होगा, वायु या निर्वात। दूसरे कंडीशन में जो माध्यम होगा उस स्थिति में लगने वाले बलों का अनुपात जो होगा वो कहलाएगा माध्यम का परावैद्युतांक। इस डेफिनेशन को याद करके जाएँगे तो आप लिख लेंगे। वैद्युत आवेश के दो मूलभूत कण भाई ये क्या होते हैं, ये इनमें संरक्षण का नियम फॉलो होता है, ठीक ना, संरक्षण का नियम फॉलो होता है। और ये क्या होते हैं, ये एडिटिव नेचर के होते हैं, मतलब इनका अदिश योग हुआ करता है, आवेश संरक्षित होता है और यह अदिश योग का पालन करते हैं। और तीसरी प्रॉपर्टी, ये क्वांटीकृत होते हैं, मतलब किसी बिंदु पर आने वाला कुछ आवेश, किसी वस्तु पर आने वाला कुल आवेश जो होता है वो इलेक्ट्रॉन के आवेश का पूर्ण गुणज हुआ करता है, यानी Q equal to N E, Q equal to N E. प्राथमिक और द्वितीयक सेल में कोई दो अंतर, तो प्राथमिक सेल और द्वितीयक सेल में दो अंतर हैं। प्राथमिक सेल को आप दोबारा चार्ज नहीं कर सकते हैं, द्वितीयक सेल को आप दोबारा चार्ज कर सकते हैं, ठीक ना। और एक अंतर और आप देख लीजिए बुक से कि प्राथमिक और द्वितीयक सेल में दूसरा अंतर क्या हुआ करता है। चलिए, विद्युत वाहक बल और विभवांतर में दो अंतर, तो विद्युत वाहक बल तब होता है जब सर्किट से, परिपथ से कोई धारा ना ली जाए। विभवांतर तब आता है जब सर्किट से धारा ली जाए। दूसरा अंतर, विद्युत वाहक बल विभवांतर का अधिकतम मान है और विभवांतर जो होता है हमेशा विद्युत वाहक बल से कम होता है। तीसरा अंतर, विद्युत वाहक बल विभवांतर से हमेशा ज़्यादा होता है और विभवांतर विद्युत वाहक बल से कम होता है, ठीक है ना। डिस्चार्जिंग के समय विद्युत वाहक बल ज़्यादा होता है, विभवांतर कम होता है, और अगर आप चार्जिंग करोगे तो विद्युत वाहक बल कम रहेगा और विभवांतर ज़्यादा रहेगा। यस, विभवांतर आंतरिक प्रतिरोध पर निर्भर करता है, विद्युत वाहक बल आंतरिक प्रतिरोध पर निर्भर नहीं करता, ये भी एक अंतर है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण की चाल नहीं बदलती है क्यों? चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण की चाल इसलिए नहीं बदलती है क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई कण गतिमान होता है तो वेग, विस्थापन की दिशा और बल की दिशा दोनों एक दूसरे के लंबवत होती है। इस तरीके से किया गया कार्य हमेशा क्या होता है? ज़ीरो। किया गया कार्य हमेशा कितना होता है? ज़ीरो। और कार्य के ज़ीरो की वजह होने से गतिज ऊर्जा में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं आएगा और गतिज ऊर्जा नहीं बदलेगी तो आवेशित कण की कभी चाल भी नहीं बदलेगी। ये क्वेश्चन मैं कहूँगा गुड क्वेश्चन है ये, ठीक है ना, ये कॉम्पिटेटिव टाइप का क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता से आप क्या समझते हैं? तो आप जानते हैं कि प्रति एकांक आवेश पर लगने वाला जो बल होता है उसे कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। कैसे निकालेंगे? F इक्वल टू होता है m इंटू बी, तो B is equal to हो गया F अपॉन एम। प्रति एकांक आवेश पर लगने वाला बल, आवेश नहीं, यहाँ पे क्या होगा, ध्रुव पर लगने वाला जो बल होता है उसको हम बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। चलिए विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं? जब किसी कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में है ना मूव किया जाता है, चलाया जाता है, तो इसके ऊपर क्या हो जाता है, इसके ऊपर विद्युत वाहक बल आ जाता है, इसके ऊपर विद्युत वाहक बल आ जाता है। और अगर इस सर्किट क्लोज है, सर्किट क्लोज है तो प्रेरित विद्युत धारा बहने लगती है। इस घटना को बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। चलिए प्रत्यावर्ती धारा तथा दिष्ट धारा में अंतर। आपको प्रत्यावर्ती धारा पता है लगातार बदला करती है, दिशा बदलती है और इसका जो परिमाण होता है वो भी बदलता है। मगर दिष्ट धारा में, दिष्ट धारा जो होती है ये बिल्कुल फिक्स होती है समय के साथ, ना इसका परिमाण बदलता है ना इसकी दिशा बदलती है। ठीक है, कला संबद्ध स्रोत क्या है? ऐसे संबद्ध स्रोत होते हैं जिनकी फ्रिक्वेंसी सेम है, यानी कि आवृत्ति सेम है, कालांतर ज़ीरो है या फिक्स है और परिमाण यानी कि आयाम लगभग बराबर होते हैं, तो इनको हम कला संबद्ध स्रोत किया कहते हैं। दो स्रोत के कला संबद्ध स्रोत होने के लिए शर्तें वही, फ्रिक्वेंसी यानी कि आवृत्ति समान कर दो और कालांतर दोनों का या तो ज़ीरो हो या तो दोनों के बीच में एक निश्चित कालांतर होगा। प्रकाश के विवर्तन से आप क्या समझते हैं? प्रकाश अगर किसी नुकीली सतह से टकरा करके प्रकाश जो है प्रतिबंधित क्षेत्र में चला जाता है तो इस घटना को प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। कार्यफलन की परिभाषा, वह न्यूनतम ऊर्जा जो कि इलेक्ट्रॉन को उसकी सतह से बाहर निकालने के लिए जरूरी होती है, उस न्यूनतम ऊर्जा को क्या बोलते हैं? कार्यफलन बोलते हैं। विकिरण की द्वितीय प्रकृति को स्पष्ट कीजिए। विकिरण कभी किसके जैसे? तरंग के जैसे और किसके जैसे? कण के जैसे बिहेव करता है, इसको विकिरण की द्वितीय प्रकृति बोलते हैं। हाइड्रोजन परमाणु के लाइन स्पेक्ट्रम में उपस्थित पाँचों स्पेक्ट्रमी श्रेणी की नाम लिखो। तो आपको मैंने नाम बताया था, बामर, पाश्चन, लाइमन, है ना, फुंड और कौन सी है भाई,
कौन सी है भाई?
ब्रैकेट, यस ब्रैकेट है, है ना। तो लाइमन, बामर, पाश्चन, ब्रैकेट, फुंड, ये आपकी जो सीरीज थी, इनके नाम बस लिखने को बोला गया है। चलिए बोर के परमाणु मॉडल के दो दोष लिख दीजिए। तो बोर का परमाणु मॉडल जो था उनके दो दोष क्या थे, बोर की थ्योरी के दो दोष क्या थे। नंबर वन, यह केवल हाइड्रोजन के एक परमाणुवीय मॉडल तक ही सीमित था, हाइड्रोजन के एक परमाणुवीय मॉडल। और दूसरा, इसने स्टार्क प्रभाव, याद रखिएगा स्टार्क प्रभाव और जीमान प्रभाव की कोई इसने सफल व्याख्या नहीं करी। दो चीज लिख लो बच्चों, स्टार्क प्रभाव और जीमान प्रभाव। मैंने बताया था कि जब चुंबकीय क्षेत्र में और विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है परमाणु को, तो उसके स्पेक्ट्रम में कुछ बदलाव आते हैं, तो उस स्पेक्ट्रम के बदलाव को, स्टार्क प्रभाव को और जीमान प्रभाव को, इफेक्ट को ये नहीं बता पाया। कौन? बोर का परमाणु मॉडल। और दूसरी कमी क्या थी कि यह केवल हाइड्रोजन के मॉडल तक ही सत्ता था। नाभिकीय बल क्या होते हैं? नाभिक के अब अंग जो होते हैं, पार्टिकल होते हैं, कौन कौन? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ठीक ना। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच में जो बल कार्य किया करता है, जिसकी वजह से नाभिक एक दूसरे को बांधे रहते हैं, उस बल को बोलते हैं नाभिकीय बल। ये प्रबलतम बल है, सबसे बड़ा बल है ये अर्थ में, और यह लो डिस्टेंस बल है, मतलब कम दूरी पर कार्य करता है। समभारिक कैसे किसे कहते हैं? ऐसे तत्व जिनके भार समान हुआ करते हैं उनको हम समभारिक कहा करते हैं। ऐसे तत्व जिनके भार समान हुआ करते हैं, है ना, उनको हम क्या बोलते हैं? समभारिक कहा करते हैं। यस, चलिए नेक्स्ट। हाँ, जैसे समभारिक की मैं बात कर दूं तो समभारिक में मेरे पास एग्जांपल क्या है, six C fourteen, six C fourteen, और सिलिकॉन जो होता है फोर्टीन और किसका होता है भाई, सेवन एन फोर्टीन। ये देखिए, तो यहाँ पर कार्बन और कार्बन और नाइट्रोजन जो है, कार्बन और नाइट्रोजन के भार क्या हैं, समान दिख रहे हैं, तो ये क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे समभारिक कहलाएंगे। ये क्या कहलाएंगे, समभारिक। तो समभारिक क्यों होते हैं? समभारिक इसलिए होते हैं क्योंकि उनमें न्यूक्लियन जो होते हैं बराबर होते हैं, मतलब दोनों में न्यूक्लियन बराबर होंगे। अगला क्वेश्चन थर्टीन, सिद्ध कीजिए कि विद्युत ध्रुव के कारण निरक्षीय क्षेत्र में किसी विद्युत पर विद्युत विभव शून्य होता है। भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ये निरक्ष है और यहाँ पर चार्ज कितना है, माइनस क्यू, यहाँ पर है चार्ज प्लस क्यू, दोनों पर विभव निकाल दो इस दूरी पर, आर दूरी पर, एक के कारण प्लस आएगा, एक के कारण माइनस आएगा, दोनों लड़ जाएंगे, आंसर कितना आएगा, जीरो। चलिए, तो ये इजी क्वेश्चन है। अगला, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त करिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बता रखा है, C equal to epsilon naught A by D, ये डेरिवेशन करके जाइए, एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर 14, प्रतिरोध तापमापी का 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध 6 ओम है। ओके, मतलब आर जीरो जो कितना है वो कितना आपको दिया गया है, 6 ओम दिया गया है, और 100 डिग्री पर प्रतिरोध कितना है, सा-, 7 ओम है, मतलब आर टी इक्वल टू कितना है, 7 ओम है। अज्ञात ताप पर प्रतिरोध आपको कितना दिया गया है, 8 ओम है, तो अज्ञात ताप की गणना ज्ञात कीजिए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन, देखिए कैसे करना है आपको। देखिए दो कंडीशन बनेगी, R T equal to R zero one plus alpha T, one plus alpha T. तो पहला, पहला जो है आप क्या करेंगे, पहली कंडीशन में आर टी सेवन रख दीजिए और आर जीरो कितना रख दीजिए, आर, आर जीरो आपके पास में कितना है, 6 है। ओके, और वन प्लस अल्फा और टेम्परेचर का परिवर्तन कितना है, 100 है, यहाँ पे कितना है, 100 है। इसको रख करके आप क्या ज्ञात कर लेंगे, अल्फा ज्ञात कर लेंगे। इसको ज्ञात कर क्या कर लेंगे, अल्फा ज्ञात कर लेंगे। और फिर इसके बाद दूसरी परिस्थिति में यही काम करेंगे आप, दूसरी परिस्थिति में आप यही काम करेंगे, तो R T is equal to R zero one plus alpha T. अब देखिए आपको कह रहा है कि अज्ञात ताप की ज्ञात करना है और आपको प्रतिरोध कितना दिया है, 8, तो यहाँ पर आप 8 रख दीजिए। आर जीरो आपको पता है कितना, आर जीरो आपके पास 6 है, 1 पता है, अल्फा भी पता चल गया क्योंकि आपने अल्फा ज्ञात कर लिया। टी का मान आपको पता नहीं है तो टी का मान आप ज्ञात कर लेंगे इसको हल करके, तो ये भी बन जाएगा। बोलो बच्चों यस कि नहीं बनेगा?
Yes sir. Yes sir.
हाँ भाई दो कंडीशन लगनी है, दोनों कंडीशन लगा लो, चलो ठीक है ना। अगला देखिए, किसी कार की संचायक बैटरी का कुल विद्युत वाहक बल ई बराबर 12 वोल्ट है, बहुत बढ़िया है ना। आंतरिक प्रतिरोध 0.4 ओम है, 0.4 ओम है, तो कह रहा है बैटरी से ली जाने वाली अधिकतम धारा का मान क्या होगा। तो बैटरी से ली जाने वाली अधिकतम धारा का मान, देखिए हमारे पास धारा कितनी होती है, I equal to E upon capital R plus small R. तो भाई धारा अधिकतम तब होगी जिस समय ये कुल प्रतिरोध क्या होगा, न्यूनतम, और कुल प्रतिरोध को न्यूनतम कर दो मतलब इसको क्या कर दो, जीरो कर दो। तो धारा अधिकतम के लिए बाह्य प्रतिरोध को जीरो कर दो, तो E upon R, E upon R. तो ई कितना है, 12 है, और आर कितना है आपके पास में, आर आपके पास में है 0.4। लो भाई साहब इसको ब्रेक कर दो, इधर हो गया 4 से कितने बार कट गया, 30 बार कट गया, आंसर 30 एम्पियर, आंसर हो जाएगा 30 एम्पियर। बोलो समझ में आया?
Yes sir. Yes sir.
हाँ, तो आंसर इसका हो जाएगा 30 एम्पियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 2, 3 और 6 ओम के प्रतिरोधों को किस प्रकार जोड़ा जाए कि तुल्य प्रतिरोध 4 ओम हो जाए। तो भाई साहब 2, 3 और 6, तो 3 और 6 को पैरेलल जोड़ दो और 2 को सीरीज में जोड़ दो। देखो 2 है ये और 3 और 6 को क्या कर दो, पैरेलल में कर दो। तो 3 और 6 का जो आंसर आएगा 2 आ जाएगा, और 2 तो ऑलरेडी है ये, तो 2 और 2 कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 2 और 2 4। बोलो क्लियर है?
बोलो बच्चों।
Yes yes
हाँ तो तीन और छः को पैरेलल में जोड़ दो और दो को सीरीज़ में जोड़ दो तो आंसर हो जाएगा। अगला, किसी चालक का प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है? तो अपन पढ़ रहा है लेंथ पर, लंबाई पर निर्भर करता है, ओके, क्षेत्रफल पर निर्भर करता है है ना, और किस पर निर्भर करता है? तापमान पर। तो ये चीज़ें बता दीजिए। प्रश्न क्रमांक सिक्सटीन, सिद्ध कीजिए दर्पण का समीकरण। तो दर्पण का समीकरण कितना होता है? One upon F equal to one upon U plus one upon V. यहाँ पर एफ को कितना लिख दिया है? टू अपॉन आर. तो घबराने की बात नहीं है, वही आप one upon F equal to one upon U plus one upon V सिद्ध कीजिए और जहाँ पे एफ है वहाँ पे टू अपॉन आर कर दीजिए, कोई भी से कुछ नई बात नहीं है। वन अपॉन एफ की जगह इसने टू अपॉन आर पुट कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, सरल सूक्ष्मदर्शी तथा खगोलीय सूक्ष्मदर्शी के बारे में अंतर। तो दोनों के डेरिवेशन बना लीजिए और दोनों को देख करके देखिए। सरल सूक्ष्मदर्शी में केवल एक लेंस लगा होता है, खगोलीय सूक्ष्मदर्शी में दो लेंस लगे होते हैं, ठीक है ना। सरल सूक्ष्मदर्शी में कोई नलिका इस्तेमाल नहीं होती है, खगोलीय सूक्ष्मदर्शी में क्या इस्तेमाल होती है? नलिका इस्तेमाल होती है। हो गया, दो अंतर बता दिए। और तीसरा अंतर बताना हो तो इनके दोनों के आवर्धन सूत्र दोनों के अलग अलग लिख दीजिए कि इसका आवर्धन सूत्र ये होता है, इसका आवर्धन सूत्र। और गेट, एंड गेट और नॉट गेट की सत्य सारणी बनाना है तो और गेट का आउटपुट कितना होता है? वाई बराबर ए प्लस बी होता है। एंड गेट का क्या होता है? वाई बराबर ए इंटू बी होता है। और नॉट गेट का आउटपुट क्या होता है? वाई बराबर ए इंटू बार होता है। अब इनकी सत्य सारणियाँ बना लीजिए। नैंड और नॉर गेट क्या है? तो नैंड मैंने बताया था कि एंड गेट का जो इन्वर्टर होता है, जो नॉट होता है, उसको नैंड गेट बोलते हैं, और और गेट का जो इन्वर्टर होता है उसको हम क्या बोलते हैं? नॉर गेट बोलते हैं। इनके लिए संकेत, तो नैंड गेट का संकेत क्या होता है? ये होता है नैंड गेट का संकेत, है ना। और नॉर गेट का संकेत क्या होता है? नॉर गेट का संकेत ये हुआ करता है। दोनों के लिए संकेत, बूलियन व्यंजक और सत्यता सारणी। बूलियन व्यंजक मतलब इसका समीकरण, तो इसका समीकरण क्या होता है? Y बराबर ए इंटू बी का बार, और इसका संकेत क्या होता है? Y बराबर ए प्लस बी का बार, y बराबर ए प्लस बी का बार। तो ये हो गया इसके सत्य सारणी और संकेत। अगला क्वेश्चन, द दो लंबी प्रणालिकाओं के मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व। फिर से वही क्वेश्चन आ चुका है, m का मान निकालना है, दो प्रणालिकाओं को रख करके एक दूसरे के ऊपर लपेट दो और m का मान निकालो। ट्रांसफार्मर किसे कहते हैं? ऐसी इलेक्ट्रिकल डिवाइस, युक्ति है ना, या यंत्र जो कि एक सर्किट से शक्ति को, विद्युत शक्ति को दूसरे सर्किट की विद्युत शक्ति तक भेजता है, एक परिपथ से दूसरे परिपथ में भेजता है, और वो भी आवर्धित करके या अनावर्धित करके, तो उसको हम बोलते हैं, मतलब ट्रांसफार्मर बोलते हैं। ट्रांसफार्मर की सिद्धांत कार्यविधि मैंने बताया था, ई प्रोपोर्शनल टू कितना आता है? N. E proportional to N मतलब सब कुछ फेरों का कमाल है, अगर फेरे ज़्यादा होंगे तो उस कुंडली का विद्युत वाहक बल भी ज़्यादा होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, गोलीय अपवर्तक पृष्ठ के लिए mu upon V minus one upon U equal to mu minus one upon R. Yes, ये जरूर करके जाइएगा। अगर ज़्यादा मार्क्स का आ रहा है तो या तो ये आएगा या तो लेंस निर्माता का सूत्र one upon F equal to.